गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज जो सेंटेंसेस पर जो वीडियो आप लोग को एक अपलोड कर चुके हैं, अभी दूसरा एक वीडियो भेज रहे हैं जिसमें हिंदी ट्रांसलेशन है, आप लोग खुद अपने से अच्छा से समझ सकते हैं। तो इस, उस वीडियो को भी हम अटैच कर रहे हैं, उसको भी आप देखिएगा ताकि आप सेंटेंसेस कितने प्रकार के हैं, सेंटेंस क्या है और कितने प्रकार के सेंटेंसेस, किस तरह किस तरह के सेंटेंसेस होते हैं और उसको कैसे पहचानना है, उसको आप इस वीडियो से सीख सकते हैं और वो वीडियो आपके लिए लाभप्रद होगा, इसीलिए आप उसको पढ़िए और सीखिए, देखिए, उसको देखकर सीखिए। सीखने के लिए वो वीडियो अपलोड किया जा रहा है, इसलिए आप सीखेंगे।
Let's start with the definition. What is a sentence? A group of words which makes complete sense is called a sentence. English में एक सेंटेंस, एक वाक्य वो कहलाता है जो कि एक या एक से ज्यादा शब्दों से जुड़कर बनता है और उसका कुछ एक अर्थ निकलता है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जो भी वर्ड्स हम ज्वाइन कर रहे हैं, जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स को जिस प्रकार से प्लेस कर रहे हैं एक के बाद एक, वो इस प्रकार से हो, इस तरह से हो कि उनका कुछ अर्थ, कुछ मतलब निकले, तभी हम उसे एक सेंटेंस बुलाएँगे। For example, Jacob brings car to office. यहाँ पे पाँच वर्ड्स हैं, Jacob brings car to office, और ये एक सीक्वेंस में सेट है। That is why it is making a sense कि जेकब ऑफिस कार लेकर आता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बिकॉज ये पाँचों शब्द एक के बाद एक प्रॉपर सीक्वेंस में सेट है, it is making a sense. लेकिन अगर इन्हीं फाइव वर्ड्स को हम जंबल कर देते हैं या आगे पीछे कर देते हैं, जैसे brings, office, Jacob, car, to, now it is a group of words, लेकिन ये एक सेंस नहीं बना रहा है, इससे कोई भी मीनिंग नहीं निकल पा रहा है। We can not call this thing as a sentence. Brings office Jacob car to is not a sentence, but इन्हीं शब्दों को प्रॉपरली अगर अरेंज करें, definitely it becomes a sentence.
The bird is sitting on the tree. The ant took its food to a safe place. The dog drinks milk. The dog is a faithful animal. The child is eating rice. I love my cat. John's parrot is in the cage. Where is your dog? Are these their pens? Their books are on the table. This is their room and this is ours. What happened to my cat?
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब kinds of sentences. There are four kinds of sentences. वाक्यों के चार प्रकार होते हैं। Number one, assertive sentences, interrogative sentences, imperative sentences, exclamatory sentences.
अब पहले प्रकार का वाक्य असर्टिव और डिक्लेरेटिव सेंटेंस, उसी को असर्टिव कहते हैं और उसी को डिक्लेरेटिव। इसको हिंदी में कहते हैं साधारण वाक्य। अब इसको डिटेल में समझते हैं, चलिए आइए। तो सबसे पहले लिखा हुआ है असर्टिव। असर्टिव शब्द असर्ट वर्ब से बना हुआ है। असर्ट यानी असर्ट वर्ब का अर्थ होता है दृढ़तापूर्वक कथन कहना या बल देकर बोलना। कैसे? जब अर्थात जिस वाक्य में वक्ता, स्पीकर, स्पीकर हम आप होते हैं, अपने कथन को दृढ़तापूर्वक कहता है तो वह असर्टिव सेंटेंस होता है। जबकि डिक्लेरेटिव शब्द डिक्लेयर से बना हुआ है, डिक्लेयर वर्ब से बना हुआ है, जिसका अर्थ है घोषित करना। अर्थात जिस वाक्य में स्पीकर अपने कथन को साधारण रूप से घोषित करता है वह डिक्लेरेटिव और असर्टिव सेंटेंस कहलाता है। इसी को डिक्लेरेटिव और इसी को असर्टिव बोला जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स देखिए। पहला है आई बॉट अ लैपटॉप। अब मैं इस सेंटेंस में डिक्लेयर कर रहा हूं कि मैंने एक लैपटॉप खरीदा, यानी मैं अपनी बात पर अडिग हूं, मैं इस बात को दृढ़तापूर्वक कह रहा हूं कि मैंने एक लैपटॉप खरीदा। My mother is cooking food, मेरी मां खाना बना रही हैं। I will teach you sentences, मैं आपको वाक्य पढ़ाऊंगा। India is the largest democracy, Bharat सबसे बड़ा लोकतंत्र है। You are a liar, आप झूठे हैं। तो ये सारे सेंटेंसेज में ये जो सब्जेक्ट है ये अपनी बात पर अडिग है, अपनी बात को असर्ट कर रहा है। ये जरूरी नहीं कि बात सही हो या गलत। तो ये किस तरह के वाक्य हैं? ये सब असर्टिव सेंटेंसेज हैं। जैसे he goes to market, I have told you many things, I have completed my graduation, ये सारे के सारे असर्टिव सेंटेंसेज होते हैं। एक और एग्जाम्पल है they have made a mistake, उन्होंने एक गलती की है। अब असर्टिव सेंटेंसेज दो प्रकार के होते हैं। नंबर वन अफर्मेटिव सेंटेंसेज यानी सकारात्मक वाक्य। You should write some sentences, ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। और दूसरा नेगेटिव सेंटेंसेज, नकारात्मक वाक्य। You should not cheat your friends, आपको अपने मित्रों को धोखा नहीं देना चाहिए। तो असर्टिव या डिक्लेरेटिव सेंटेंसेज को दो अन्य भागों में भी बांटा जा सकता है, affirmative sentences and negative sentences. इसकी पहचान क्या होती है? इन सेंटेंसेज के अंत में फुल स्टॉप लगाया जाता है। जैसे he went to market, market के बाद फुल स्टॉप आएगा तो वह किस तरह का सेंटेंस होगा? असर्टिव या डिक्लेरेटिव।
चलिए दूसरा इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज, प्रश्नवाचक वाक्य। इंट्रोगेटिव शब्द इंटेरोगेट वर्ब से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है पूछताछ करना। अर्थात जिस वाक्य से किसी व्यक्ति से कोई प्रश्न पूछा जाए तो वह इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। जैसे आर यू टायर्ड, क्या आप थके हुए हैं? इज ही योर ब्रदर, क्या वह आपका भाई है? व्हाट इज योर प्रोफेशन, आपका क्या पेशा है? हुज सन आर यू, आप किसके पुत्र हैं? वेयर डू यू लिव, आप कहाँ रहते हैं? When will he come back, वह कब वापस आएगा? तो इन सारे वाक्यों से आपने किसी से प्रश्न पूछा है, तो इस तरह के वाक्यों को क्या कहेंगे आप? इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज, प्रश्नवाचक वाक्य, क्योंकि इन सेंटेंसेज का यूज किसी से प्रश्न पूछने के लिए किया गया है। अब इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज दो प्रकार के होते हैं। एक वे जो helping verbs is, am, are, was, were, do, does, did या modal verb will, shall, can, could आदि से प्रारंभ होते हैं, जबकि दूसरे वे जो question words plus helping verb से शुरू होते हैं, जैसे आर दे कमिंग, इसमें ये हेल्पिंग वर्ब है। व्हेन आर दे कमिंग, इसमें ये क्वेश्चन वर्ड या डब्ल्यू एच वर्ड और ये हेल्पिंग वर्ब है। तो ये दोनों इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज हैं। इसकी पहचान इन सेंटेंसेज के अंत में क्वेश्चन मार्क्स लगाया जाता है। तो क्वेश्चन मार्क से आप क्लियर कट पहचान लेंगे कि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज हैं। अब तीसरा प्रकार है थर्ड काइंड, इंपेरेटिव सेंटेंसेज, आदेश या प्रार्थना सूचक वाक्य। तो इंपेरेटिव शब्द लैटिन भाषा के इंपेरियर शब्द से निर्मित है, जिसका अर्थ होता है टू कमांड, आदेश देना। अर्थात जिस वाक्य से किसी व्यक्ति को कुछ करने का आदेश दिया जाए वह इंपेरेटिव सेंटेंस होता है। जैसे get out of the room, कमरे से बाहर हो जाएं। इसमें आप किसी व्यक्ति को आदेश दे रहे हैं तो ये किस तरह का सेंटेंस है? इंपेरेटिव सेंटेंस। ड्राइव केयरफुली, सावधानी पूर्वक चलाएं। स्टॉप बॉदरिंग मी, मुझे परेशान करना बंद करें। तो इन सेंटेंसेस से आप किसी व्यक्ति को आदेश दे रहे हैं, कमांड कर रहे हैं, तो ये किस तरह के सेंटेंसेज हैं? ये इंपेरेटिव। तो इसकी एक पहचान ये भी है कि इसमें जो मेन वर्ब है वो सेंटेंस के शुरू में लिखी जाती है, जैसे गेट आउट, ड्राइव, स्टॉप या ओपन द विंडो या क्लोज द विंडो। ऐसे और भी कई तरह के सेंटेंसेज जिसमें वर्ब सबसे पहले दी हुई हो वह इंपेरेटिव सेंटेंस होगा।
इंपेरेटिव सेंटेंसेज आदेश, ऑर्डर, कमांड के अलावा रिक्वेस्ट या एडवाइस भी व्यक्त करते हैं। कैसे? जैसे इस तरह देखिए, प्लीज़ हेल्प मी, ये रिक्वेस्ट है। Kindly grant me a leave, ये मी यहाँ पर एक्स्ट्रा है, ये हटा देते हैं यहाँ से। तो क्या हो गया? Kindly grant me a leave. तो ये किस तरह के सेंटेंसेज है? ये भी इंपेरेटिव है। प्लीज़ और काइंडली लगाकर इसमें आपने रिक्वेस्ट कर दिया है। कंसल्ट अ डॉक्टर, ये एडवाइस है। रिस्पेक्ट योर एल्डर्स या टीचर्स या पेरेंट्स, तो क्या हो जाएगा ये? ये भी एडवाइस है। तो ये किस तरह के सेंटेंसेज हैं? ये इंपेरेटिव सेंटेंसेज हैं जिनमें वर्ब सबसे पहले दी गई है। इनकी पहचान क्या है? इन वाक्यों के अंत में अधिकतर फुल स्टॉप लगा रहता है, पर भावों, इमोशंस पर बल देने के लिए कभी-कभी एक्सक्लेमेटरी मार्क भी लगा दिया जाता है। जैसे वॉच आउट फॉर स्नेक्स, सांपों का ध्यान रखें, अर्थात यहाँ पर सांप हैं, आप सावधान रहें। तो watch out means to be careful, सावधान। इसकी दूसरी पहचान यह भी है कि इनमें सब्जेक्ट नहीं होता है और सेंटेंस वर्ब से शुरू होता है या अंतर्निहित होता है या अंतर्निहित इनहेरेंट रहता है। जैसे सिट डाउन, तो इसमें यू जो है इनहेरेंट है, छिपा हुआ है। ये कॉमन सेंस की बात है कि यू सिट डाउन, तो एक पहचान इसकी ये भी है। इन सेंटेंसेज में डू नॉट या डोंट लगाकर इन्हें नेगेटिव भी बनाया जा सकता है। Don't enter the classroom, do not annoy me, तो ये भी इंपेरेटिव सेंटेंसेज हैं जिनमें डोंट या डू नॉट लगाकर इन्हें नेगेटिव बना दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये चौथा प्रकार है, फोर्थ काइंड, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेज, विस्मयादि बोधक वाक्य। तो एक्सक्लेमेटरी शब्द एक्सक्लेम वर्ब से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है आश्चर्य या विस्मय व्यक्त करना। अर्थात जिन सेंटेंसेस से स्पीकर आश्चर्य, दुख, खुशी आदि के भाव व्यक्त करे वे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेज होते हैं। जैसे wow, Riya exclaimed, you look handsome, hooray, I have been selected, ouch, it hurts me, how well she sings. इधर भी एक्सक्लेमेटरी मार्क आप लगाएँगे। तो आपने यहाँ पर भी एक्सक्लेमेटरी, एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाना जरूरी है।
और what a nice idea, कितनी बढ़िया तरकीब। पहचान क्या है? इन वाक्यों के अंत में एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाया जाता है, जैसे ये लगा हुआ है या यहाँ पर ये लगा हुआ है, तो इसकी ये बड़ी पहचान है। तो इस प्रकार अभी तक आपने चार वाक्य पढ़े और इन चार वाक्यों का आपने ये शॉर्टकट बना लिया, A I I E, assertive, interrogative, imperative and exclamatory. इसको आप बोलते हैं सेंटेंसेज एट अ ग्लांस, वाक्य एक दृष्टि में। अब इस टेबल को आप बड़े ध्यान से देख लें, ये असर्टिव है, इंटेरोगेटिव है, इंपेरेटिव है, एक्सक्लेमेटरी है, और इस शॉर्टकट को आपको याद रखना है ए डबल आई ई। अब यहाँ पर एक नोट देखते हैं। जिन वाक्यों से कोई इच्छा, विश व्यक्त की जाती है उन्हें इंपेरेटिव सेंटेंसेस के अंतर्गत रखा जाता है, जैसे may you get well soon, may you live long, may God bless you, may you succeed, wish you a successful married life, may the almighty help in this tragedy, wish you a happy journey together.
तो स्टूडेंट्स, आशा है कि आप इस वीडियो से लाभ उठाए होंगे और इस वीडियो से जो भी आपको सेंटेंसेस के बारे में जानकारी मिली इसको आप मन में रखिए और ये आपको परीक्षा के लिए बहुत ही लाभप्रद लाभप्रद होगा। So thank you, God bless you, stay blessed, keep healthy.